तीनों के नाम लिख जाए एक साथ, ABCD करके, पहला है कोरोल, फोटोशॉप, पेजबेकर, तीनों उसी के निचे लिख जाएए, हो सकता यह कोश्चन मन जाए, there are mainly three major applications in DTP, लिख चुके हैं, DTP पैके, अभी तीनों के नाम लिख जाएए, 123 लिखे, ABCD लिखे, या किमर जी है, कोरोल पहला, कोरोल रो, दूसरा, फोटोशॉप, तीसरा, पेजबेकर, अब दो-दो लाइन से डिस्काइब कर दते हैं, नमबर वन, पेजबेकर लिखे, हम लास्ट वे कोरोल डो में हैंगे, पहला पेजबेकर, इससे यह पता चलेगा, हम इस पे तीनों-चालों चीज दिखवा देंगे, क्या करते हैं, क्या यूज होगा, क्या नेचर है, सब कोछ, पहला क्या लिखे हो पहला लिखे, अर। पहला लाइन लिखे हो, través. इससे लिखे, इससे लिखे, अब इसके ही रोकता हूँ, एक चीज पूछता हूँ आपसे मूव का मतलब क्या होता है किसी एक नहीं, गुमना, गुमना, लेकिन कम्प्यूटर साइंस में क्या है, मूव का मतलब है किसी की ओरिजिनल्टी को हटा करके दूसरी जगह रिपलेस करते है इस चीज को हमने यहां से उठाया, तो मतलब जब यहां से चोड़वाएंगे तो चोड़वाएंगे, तो कट करेंगे और जब दूसरी जगह ले जाएंगे, तो उसको करेंगे पेस्ट, तो इसकी ओरिजिनल्टी अब खतम होगा अब यहां जहां ओरिजिन था, वहीं नहीं मिलेगा तो इस, कट पेस्ट, तो इसकी दिकट है लेकिन यहां भी रहे और यहां भी चले जाएंगे जिस कपी पेस्ट इसमें ओरिजिनल और डुप्लिकेट का कोई वैलू नहीं होता है मता करमाली के आपने राम लिखा, राम को कपी पेस्ट कर दिया तो वो भी ओरिजिनल है, यह भी ओरिजिनल है यहां फोटोकॉपी जैसा सेंस नहीं रखना है फोटोकॉपी जैसा सेंस नहीं रखना है बोथ हार ओरिजिनल, हाँ या ना? इसमें कोई डाउट है लेकिन इसमें एक अब एक नया कंसर्ट आपको देने जा रहा है वाट इस डिफरेंस बिट्मिन टेक्स्ट मूव और अबजेक्ट मूव और इसको आपको हर हालत में इस पर स्टार लगा लीजे हैस लगा लीजे इसको बीना देखे आगे मत पढ़िएगा इट में भी